हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 101 का UNIT 9 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे खानाबदोश साम्राज्य के बारे में। खानाबदोश साम्राज्य है क्या, खानाबदोश साम्राज्य किस प्रकार से विकसित हुआ, खानाबदोश और पशुपालक खानाबदोश के बीच में अंतर क्या है, कुछ इस तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस चैप्टर के अंदर में बनकर आते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और डिटेल में इस चैप्टर को समझते हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करूं तो आज का जो मानव है, जिस प्रकार से मैं हूं, आप हैं, इसको हम आधुनिक मानव के तौर पे देखते हैं, जिसे चिंतनशील मानव भी कहा जाता है और विज्ञान की भाषा में इसे होमो सेपियन सेपियंस के तौर पे भी जाना जाता है। परंतु जो आरंभिक मानव था, जिसका जीवन व्यापन का तरीका क्या था, शिकार, संग्रहण और रसद जैसी चीजों पे निर्भर था। शिकार भी छोटे जानवरों का आरंभ में किया जाता था। औजार जो थे वो बहुत भारी हुआ करते थे, पत्थर के पाषाण के औजार हुआ करते थे। पर समय अंतराल के साथ साथ में औजार जो थे धीरे धीरे धारदार होते चले गए, हल्के होते चले गए, फिर बड़े जानवरों का शिकार किया जाने लगा। संग्रहण के लिए कंदमूल का फल इकट्ठा किया जाता था। जो दूसरे जानवरों के द्वारा बड़े जानवरों का शिकार किया जाता था, उनको वो मांस को इकट्ठा करके वो बाद के लिए यूज करते थे। ठीक है, रसद में क्या होता था, जो जानवर पहले से ही मरे हुए हैं उनको खुरुच खुरुच के खाया जाता था, तो रसद के कार्य करते थे और बाद में मछली पकड़ने का भी कार्य के साक्ष्य मिलते हैं। समय अंतराल के साथ साथ में मानव धीरे धीरे विकसित होता चला गया। अब यहाँ पे हम बात करते हैं खानाबदोश साम्राज्य के बारे में। खानाबदोश होता क्या है, तो खानाबदोश ऐसा समूह है जो घूमने का कार्य करते थे, एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे। कभी भी जो खानाबदोश की आप जब भी बात करोगे तो यहाँ पे एक सिंगल व्यक्ति की हम बात नहीं करते, पूरे समूह की बात करते हैं, क्योंकि खानाबदोश हमेशा समूह में होते थे। अगर समूहों की संख्या देखोगे, इनके ग्रुप की संख्या देखोगे तो 20 से लेकर 100 के बीच में, 150 के बीच में पूरा पूरा ग्रुप होता था, कुंबा होता था, और वो एक जगह से दूसरी जगह घूमते थे। अब देखो, खानाबदोश भी दो तरह के होते हैं, एक होता है खानाबदोश और दूसरा होता है पशुपालक खानाबदोश। एक जो सिंपल वाला खानाबदोश होता है उसका मेन पर्पस क्या होता है कि एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होना, और जबकि दूसरा जो पशुपालक खानाबदोश होता है उनके पास पशु होते हैं अपने, उनके पास में किस तरह के पशु होते हैं, ऐसे पशु होते हैं जो कभी रास्ते में जरूरत पड़ने पर उनको अपने आहार के तौर पे उपयोग भी कर सके, इस तरह के पशुओं को अपने साथ में लेके चलते हैं। जैसे भेड़ बकरी ये मुख्य तौर पे जाना जाता है, कुत्ता को भी रखा जाता था क्योंकि उनको कई जगह पे मदद करता था, तो इस तरीके के पशुओं को अपने साथ में रखते थे। अब देखो यहाँ पे पशुपालक खानाबदोश और खानाबदोश दोनों क्या है, एक तरह से घूमतू प्रजाति हैं जो एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते हैं। अगर आप इंडिया में रहते हो, इंडिया के आसपास में कई जगह, दिल्ली में भी मैं रहता हूँ, दिल्ली के आसपास में मैंने कई जगह देखा है जो बंजारे लोग आ जाते हैं, ठीक है, जो लुहार का काम करते हैं, लोहार का काम करते हैं, ठीक है। मैं जहाँ पर रहता हूँ दिल्ली में, तो वहाँ पे अक्सर मैं देखता हूँ अलग अलग तरीके, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से बंजारे लोग आते हैं दिल्ली के अंदर में, जो लोहार का काम करते हैं और वो घूमते का काम करते हैं, एक तरह से घूमते हैं, ठीक है। एक जगह पे ज़्यादा ज़्यादा एक महीना डेढ़ महीना डेरा डाल के रह गए, फिर उसके बाद में कहीं और विस्थापित हो गए। तो इस तरह से वो घूमतू खानाबदोश के तौर पे जाना जाता है कि वो घूमतू हैं, खानाबदोश हैं, जो भारत के अंदर में भी देखने के लिए मिल जाता है। अब देखो इसमें होता क्या है तो जो खानाबदोश होते हैं उनका मेन पर्पस घूमने का क्या होता है, एक जगह से दूसरी जगह, ठीक है। उनके पास परमानेंट कोई एड्रेस नहीं होता। परमानेंट एड्रेस कहने का मतलब कोई आश्रय नहीं होता, कोई स्थान नहीं होता जहां पे वो रह सके, निवास स्थान नहीं होता, परमानेंट निवास स्थान नहीं होता, ठीक है। जबकि कृषक वर्ग को देखोगे जो कृषि करते थे, खेती करते थे, उनके पास एक परमानेंट निवास स्थान होता था। रीजन क्या होता था परमानेंट निवास स्थान का कृषकों का? क्योंकि अगर वो खेती कर रहे तो उनको एक जगह पे लंबे समय तक रुकना पड़ता था, जिसके कारण से क्या होता था, उन वो घरों का निर्माण करते थे, पूरी तरीके से रहने के लिए व्यवस्थाओं का निर्माण करते थे। जबकि खानाबदोश और पशुपालक खानाबदोश इसके विपरीत रहते थे, उनके पास कोई भी रहने के लिए परमानेंट आश्रय नहीं होता था, घर नहीं होता था, ठीक है। एक चीज ये देखने के लिए मिल जाती है। दूसरा यहाँ पे देखा जाता है जो खानाबदोश होते थे वो अलग अलग तरह के कार्यों में माहिर होते थे। कई जगह पे देखोगे तो शिल्पकृत वो होते थे जहां पे उनके हाथ में कलाएं होती थी, शिल्प का कार्य कर सकते थे, लोहे लोहार वोहार आदि चीजों का कार्य कर सकते थे, जिससे वो एक जगह से दूसरी जगह पे जाने पे वो व्यापार जैसी कार्य के पद्धति के तौर पे भी वो अपना भोजन व्यापन करते थे, जीवन व्यापन करते थे। जैसे उनको कुछ चीजें आती होंगी बनाने के लिए, करने के लिए, तभी उसी के बेसिस पे उनको रोजगार मिलता था। वो अपनी चीजों को बेचकर व्यापार करके, ठीक है, वो एक जगह से दूसरी जगह अपना जीवन व्यापन करते थे। साथ साथ में क्या करते थे, जब एक जगह से दूसरी जगह पलायन करते थे तो एक जगह की वस्तु वो खरीद कर दूसरी जगह भी उसको विस्थापित करते थे, दिया जाता था, बेचा जाता था, जिसके बेसिस पे भी वो अपना जीवन व्यापन करते थे, ठीक है। इस तरीके से उनका जीवन व्यापन चलता था, जिसमें संपूर्ण समुदाय का जो भोजन आपूर्ति होता था पशुओं पर आश्रित होता था। अगर आप पशुपालक खानाबदोश की बात करोगे तो यहाँ पे क्या होता था, पूरी तरीके से उनकी अर्थव्यवस्था जो होती थी पशु पर निर्भर होती थी, पशुपालक खानाबदोश का। इसमें इस तरह के पशुओं को अपने गुम्ब कुंबे में रखते थे कि जो कभी जरूरत पड़ने पर उनका भोजन के तौर पे उपयोग भी किया जा सके, ये चीजें रहता था। अब देखो इन दोनों वर्गों के अंदर में खेती के लिए वो समर्थ थे, कृषि नहीं कर सकते थे। इसका मेन रीजन क्या होता था, कृषि के लिए आपको एक जगह पे लंबे समय तक रुकना पड़ता था, जबकि दोनों वर्ग एक जगह पे लंबे समय तक रुकने में असमर्थ थे। तो ये चीजें भी यहाँ पे देखी जाती है। इस चैप्टर के अंदर में अगर कोई सा भी टॉपिक आता है, खानाबदोश साम्राज्य है क्या, खानाबदोश साम्राज्य किस प्रकार से विकसित हुआ, या खानाबदोश पशुपालक खानाबदोश के बीच में अंतर क्या है, तो आप नॉर्मली इसको डिफाइन कर सकते हो, कुछ ज्यादा कुछ है नहीं इसके अंदर में, ठीक है। और उसके बेसिस पे ही आप आगे आंसर बनाते जाओगे, यहाँ पे आपका चैप्टर खत्म हो जाता है। कुछ खास इस चैप्टर के अंदर में रहता नहीं है। बट यहाँ पे हम आगे बात करें तो इन खानाबदोश पशुपालक का जो विकास स्थानबद्ध है पशुपालकों से ही हुआ है, जबकि खेती भी कर, करते थे और पशुपालन भी करते थे, ठीक है। जो पशुपालक खानाबदोश है, धीरे धीरे आप देखोगे, देखो जो आज का मानव है जिसे हम आधुनिक मानव कहते हैं, ऐसा नहीं था कि अचानक से हम आधुनिक मानव बन गए। जो आरंभिक मानव था, आरंभिक मानव ने धीरे धीरे पहले शिकार किया। शिकार के लिए जो जिस औजार का वो उपयोग कर रहे थे वो बहुत भारी औजार थे, पाषाण के औजार थे, जिससे शिकार करना पॉसिबल नहीं होता था। पर समय के साथ साथ उसके औजार में परिवर्तन हुआ और एक जगह पे जिस जंगल में रह रहे हैं, जिस जगह पे रह रहे हैं, वहां पर अगर भोजन खत्म हो जाता है, भोजन नहीं है, तो क्या होंगे, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होंगे, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होंगे। अब मान लो एक जगह पे यहाँ पे हम सौ लोग रह रहे हैं, ठीक है, इस पुराने आरंभिक मानव के तरीके पे हम अपना जीवन व्यापन कर रहे हैं। अब यहाँ पे जो हो गया भोजन खत्म, हमने क्या किया, एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित किए, बी पॉइंट पे आ गए, बी पॉइंट पे भी सौ लोग पहुंचे, ठीक है। अब इसमें से क्या हुआ, कुछ लोग यहाँ पे पांच सात लोग या दस लोग क्या हुए, रुक गए और यहाँ पे वो कृषि के कार्य करने लगे या फिर कोई दूसरा कार्य करने लगे या फिर किसी जानवरों को पालतू बना लिया। अब यहाँ से क्या हुआ, आगे बढ़े तो नौ सौ के सौ मान लो आगे बढ़ गए, सौ के सौ लोग आगे बढ़ गए, तो सौ में से नब्बे लोग तो ऐसे थे जो खानाबदोश की जिंदगी जी रहे थे, जिनके पास कोई जानवर नहीं था, कोई कुछ नहीं था। पर दस लोग ऐसे थे जिन्होंने जानवरों को पालतू बनाया और अपने साथ में रख लिया। इसका रीजन ये था कि भैया जब वो इधर से इधर ट्रेवल कर रहे थे तब तो उनको बीच में भूख का एहसास हुआ या जो भी चीजें थी, तो उसको ये समझ में आया कि अगर हमारे साथ में ये चीजें होती तो हम यहाँ पे अपना जीवन यापन इजिली कर सकते थे। तो इस तरीके से एक अंदाजा लगाया जा सकता है, कल्पना किया जा सकता है कि ग्रुप में इस तरीके से बढ़ते चले गए होंगे, जहां पे एक ग्रुप पशुपालक खानाबदोश बना और दूसरा ग्रुप खानाबदोश रह जाता है। इसी प्रक्रिया के बीच में जो समय अंतराल को देखोगे, इसी प्रक्रिया के बीच में कृषक वर्ग का भी उदय देखा जाता है, जहां पे कृषक वर्ग जो एक तरीके से कृषि करने के लिए अग्रिम था, आगे आता है, ठीक है, कृषि करता है और वो जानवरों को भी पालतू कर पालतू बनाता है, तो कृषक पशुपालक वर्ग के तौर पे वो जाना जाता है, ठीक है, समझ में आता है। आगे मैं बात करूं स्टेप्स के मैदान की, अगर हम बात करते हैं कि किस तरह से वो विकसित हुआ, क्या चीजें रहा, तो यहाँ पे ये देखा जाता है कि उसका जो स्टेप्स के मैदान यहाँ पे कुछ खास है नहीं इसके अंदर में। एक तरह से आप बात करोगे तो स्टेप साम्राज्य की जो गहराई से छानबीन करने पे ये स्पष्ट होता है कि साम्राज्य राजशाही से अलग समझा जाता था, शासक भव्य राजधानी और विशाल सेनाओं का निर्माण करता था, विदेशी राज्यों के प्रति उसका नजरिया बिल्कुल अलग होता था। मंगोल साम्राज्य के शासक खानों के खान की पदवी धारण किया करते थे। रोमिला थापर, ये जो हमारी हिस्टोरियन है रोमिला थापर के अनुसार तीन अनिवार्य घटक हुआ करते थे, जिसमें पहला घटक होता था साम्राज्य में कई राज्य शामिल होते थे, कुछ क्षेत्र केंद्रीकृत होते थे और ऐतिहासिक काल में मौर्य साम्राज्य उसका उदाहरण के तौर पे देखा जाता है। विश्व व्यवस्था सिद्धांत के रूप में आधुनिक पूंजीवादी विश्व और उनके कार्य को व्याख्यायित किया जाता है, व्याख्यात किया जाता है। अब देखो यहाँ पे नॉर्मली कहने का मतलब क्या है ना कि हम यहाँ पे सिर्फ खाना बदोश का एक आरंभिक मानव उसके विकास चक्र को नहीं देखते हैं। आरंभिक मानव, आपने चंगेज खां के बारे में सुना होगा, मंगोलिया साम्राज्य के बारे में सुना होगा, ये जितने भी इस तरह के बड़े बड़े जो साम्राज्य आए या फिर जो ग्रुप आता है, ठीक है, जो इस तरह के समूह आते हैं, वो सारे कभी ना कभी एक तरह से खाना बदोश का जीवन व्यतीत करते थे। जो मंगोलिया साम्राज्य है, पूरा मंगोलिया साम्राज्य की बात करो, ठीक है, मंगोल साम्राज्य की बात करो, वो पूरा पूरा खाना बदोश था। अब खाना बदोश क्या करता था, अब जैसे जैसे अलग अलग जगह के खाना बदोश भी हुआ करते थे। अब एक खाना बदोश सौ ग्रुप है, एक ग्रुप में सौ लोग हैं, ठीक है, जब उनको कभी किसी तरह का जरूरत पड़ता था तो दूसरे ग्रुपों पे हमला करते थे, अपने से कमजोर ग्रुप के ऊपर में हमेशा डोमिनेंट एक तरह से रहते थे, हावी रहते थे और उनको अपने बस में रखते थे और वो अपने साम्राज्य का इस तरीके से धीरे धीरे विस्तार करते थे। जब मान लो एक जगह पे रह रहे हैं, ठीक है, एक जगह पे रह रहे हैं, जब उन्हें लगा कि हम ज्यादा ताकतवर है, हमारे पास में आसपास में कोई और आ रहा है, वो हमसे कमजोर है, तो क्या करते थे, उसको कब्जा कर लेते थे और उसके क्षेत्र को भी अपने अधीन रख लेते थे। इसका एक प्रोस्पेक्टिव ये भी देखा जाता है कि उसका एक करने का रीजन ये रहता होगा कि वो अपने क्षेत्र का विस्तार करना चाहते होंगे कि जैसे इन फ्यूचर कभी भोजन खत्म हो जाए तो वो क्षेत्र भी अगर हमारा रहेगा तो हम वहां पे भी भोजन कर सकते हैं, ये भी प्रोस्पेक्टिव रहता था, ठीक है। और वो अगर आप चंगेज खां के बारे में पढ़े होगे तो वो इस तरह का उनका ये चीजें हो चुका था कि उनको लूटपाट करना, चीजें करना, और एक तरह से वो खाना बदोश के ही थे, खाना बदोश के जीवन से ही वो आगे बढ़ रहे थे। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट रहता है। खजानोव कहते हैं कि खजानोव कौन थे? एक हिस्टोरियन थे जो कहते हैं कि खानाबदोश कभी कभी अपने बल पर बाहरी दुनिया और पड़ोसी खानाबदोश के समाजों पर बिना अस्तित्व में नहीं रह सकते थे। खानाबदोश का निर्माण राज्य राज्य निर्माण पर भी यही बात लागू होती है। खानाबदोश के राज्य के निर्माण पर भी यही बात लागू होती है। इनका खाना खजानोव का कहना क्या होता था कि खानाबदोश कभी भी अपने बल पर बाहरी दुनिया और पड़ोसी और खानाबदोशी समाज के बिना अस्तित्व के नहीं रह सकते थे। अपने बलबूते पर वो नहीं रह सकते थे, उनको बाहरी दुनिया की भी जरूरत थी, पड़ोसी की भी जरूरत थी, खानाबदोशी समाज की भी जरूरत थी, उसके साथ में ही वो आगे बढ़ सकते थे। यहाँ पे खजानोव का ये मानना था। साथ साथ में कहते हैं कि खजा जो खानाबदोश जो देश थे, खानाबदोश जो थे, वो राज्य निर्माण पर यही बात लागू करते थे। जब हालांकि खानाबदोश के लिए राज्य निर्माण एक महत्वपूर्ण घटना रही थी। खानाबदोश हमेशा अपने पड़ोसी की सैन्य शक्ति की परीक्षा लेते रहते थे। किसी राज्य के कमजोर पड़ते ही, पतन होते ही उस पर आक्रमण कर देते थे और उस पर कब्जा जमा लेते थे। राज्य निर्माण की इस प्रक्रिया में स्तरों का, सभी स्तरों का सामाजिक और आर्थिक विभेद पैदा हुआ। उनके व्यक्तित्व के साथ में देवी गुण और विशेषताएं जोड़ी गईं। ये शासक कान पद कान बाद में सुल्तान या बादशाह बने। इस प्रकार समय के साथ कभी हुनों हुनों साम्राज्य में, कभी मंगोल साम्राज्य का, ठीक है, मतलब ये समय के साथ साथ में कभी हुनों के साम्राज्य बना उनका, कभी मंगोल साम्राज्य बना, मतलब अलग अलग ग्रुप उनके दिखने दिखने के लिए मिलते हैं हमें। हालांकि मंगोल साम्राज्य एक विशाल राजनीतिक ताकत के रूप में देखा गया। मंगोल ने रेशम मार्ग को पुनः खोला। यूरोप में एशिया में जाने का मार्ग अब कोई बाधा नहीं रही। इसी प्रकार एशिया में फारस और चीन के बीच विचारों का आदान प्रदान हुआ। हालांकि यह व्यवस्था तभी तक जीवित रही जब तक स्थायी समाज उसका आदान प्रदान जारी रहा। जैसा जैसे ही आदान प्रदान बंद हुआ, उनका अस्तित्व हो अस्तित्व हो अस्तित्व समाप्त हो गया। अब यहाँ पे देखो, नॉर्मली आप बात करोगे, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया कि आरंभिक मानव था क्या, आरंभिक मानव किस तरह से अपना जीवन व्यापन करता था और लोग समय के साथ में किस तरह से परिवर्तित होते चले गए और आज के आधुनिक मानव का रूप धारण करते हैं। पर वहीं पर जब आप बात करोगे, आपने एक मूवी देखी होगी game of throne, web series है, उसके अंदर में क्या होता है कि एक पूरी तरह से आ, मतलब एक पूरी तरह से एक समूह को दिखाया जाता है जो घोड़े पे रहते हैं, दो दोतराकी जिन्हें बोला जाता है, दोतराकी।
दोतराती का काम क्या होता है कि वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करते हैं, लूटपाट करते हैं, इस तरह का काम करते हैं। सेम खानाबदोश का भी यही कार्य रहता था, पर आरंभ में एक जगह से दूसरी जगह जो खानाबदोश घूमतू के जीवन जीते थे उसका मेन पर्पज रहता था भोजन। एक जगह पे भोजन खत्म हुआ तो दूसरी जगह पे जाना, पानी खत्म हुआ तो दूसरी जगह पे जाना, ठीक है, कहीं पर सूखा पड़ा तो दूसरी जगह जहाँ पे पानी की तलाश में, भोजन की तलाश में, एक जगह से दूसरी जगह वो ट्रेवल करते थे, ठीक है, मेन पर्पज ही रहता था। पर आप जब दोतराती की बात करते हो या समय के साथ में जब इसमें परिवर्तन होता है तो इसमें यह देखा जाता है कि किस तरीके से लूटपाट करना शुरू कर देते हैं। जो भी इनसे कमजोर जो समूह हुआ करता था, जो खानाबदोश ग्रुप हुआ करता था, उस पर अपना डोमिनेट दिखाने के लिए कि मैं अपना आधिपत्य दिखाने के लिए उस पर हमला करते थे, उसको अपने आधिपत्य में लेकर चलते थे, ठीक है, जिसके कारण से पूरा जो इसका स्वरूप है वो बदलता चला जाता है। बाद में मंगोलिया वंश की आप देखोगे, मंगोलिया वंश की बात करो, चाहे हुनो हुनो साम्राज्य की बात करो, मंगोल साम्राज्य की बात करो, इस तरह से नए नए साम्राज्यों का उदय देखने के लिए मिल जाता है। और ये सारा कोई ऐसा अलग साम्राज्य नहीं था, मेन एक तरह से खानाबदोशी थे जो बाद में धीरे धीरे करके अपना साम्राज्य बना लेते हैं और आगे बढ़ के चले जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह का सारा चैप्टर रहता है इसके अंदर में। कोई भी क्वेश्चन बनकर आता है तो सारा पॉइंट्स आपको बताने होंगे, थोड़े बहुत आपको समझ के याद करके चीजें चलनी है, कोई इसमें खास चीजें एक्स्ट्रा आनी नहीं है, ठीक है। अगर आपको नोट्स चाहिए तो डायरेक्ट ये नोट्स आपको हमारे डिस्क्रिप्शन में जाना, वहाँ पे ब्लॉग पोस्ट जो गूगल का ब्लॉग है वहाँ पे मिल जाएगा, ब्लॉग पे हमने डाल रखा है नोट्स, तो वहाँ से आप डायरेक्टली ले सकते हो, वहाँ से यूज़ कर सकते हो अपनी स्टडी के लिए। तो यहाँ पे मैं वीडियो एंड करूँगा। जो भी स्टूडेंट्स हैं, जो भी व्यूअर्स हैं, अगर वीडियो अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है, तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पे वीडियो एंड करते हैं। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.